आज Janhavi's Kitchen में बनने जा रही है मार्केट से भी अच्छी आइसक्रीम, जो हेल्दी भी है और टेस्टी भी। अगर ऐसे ही हेल्दी और टेस्टी आइसक्रीम आप भी बनाना चाहते हैं तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ मैंने एक पूरा कच्चा नारियल लिया है, देख सकते हैं। अब इसके छिलके को हम निकाल लेंगे। आप चाहे तो छिलके के साथ भी बना सकते हैं, लेकिन हम यहाँ जो आइसक्रीम बना रहे हैं बिल्कुल सफ़ेद कलर की बना रहे हैं, इसलिए इस छिलके को हटा लेंगे। तो ये लीजिए, मैंने सारे छिलके हटा लिए इसके। अब इसे हम छोटे-छोटे टुकड़ों में कट कर लेंगे, जिससे कि इसे आसानी से और बारीक से पीसा जा सके। तो आप देख सकते हैं नारियल को मैंने छोटे-छोटे टुकड़ों में कट कर लिया है। अब इसे डाल देंगे हम जार के अंदर और इसे पीसने के लिए हम यूज़ करेंगे ये नारियल वाला पानी और साथ में लेंगे 200 सौ एम एल दूध। और अब इसे हम ब्लेंड कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं पेस्ट हमारा बिल्कुल तैयार है। और यहाँ मैंने नारियल का पानी और दूध पूरा यूज़ कर लिया है। और ये देखिए कितना बारीक सा पेस्ट बना है हमारा और हल्का सा दरदरा भी है, ऐसे ही हमें चाहिए था। तो अब इसे रखते हैं हम साइड में। अब यहाँ मैंने डेढ़ लीटर दूध को पकाकर आधा कर लिया है। दूध ठंडा होने पर मैंने इसे एक बाउल में निकाल लिया है और इसकी कंसिस्टेंसी देख सकते हैं आप कितनी क्रीमी हो गई है। आप इसकी जगह मिल्क पाउडर भी यूज़ कर सकते हैं। अब यहाँ मैं पीसी शक्कर छः चम्मच डाल रही हूँ। आप खड़ी शक्कर भी डाल सकते हैं। इसे थोड़ा मिक्स करने के बाद मैं डाल रही हूँ एक कप दूध की मलाई। आप इसकी जगह फ्रेश क्रीम भी डाल सकते हैं। अब इसे आप चम्मच से या विस्कर से मिक्स कर सकते हैं, पर मैं यहाँ मथानी का यूज़ कर रही हूँ। मथानी से मलाई अच्छे से मिक्स हो जाएगी और इसे हमें एक मिनट तक ही मिक्स करना है। अब यहाँ मैं नारियल के पेस्ट को डाल रही हूँ और फिर थोड़ा इसे मथानी से मिक्स कर लेंगे। और ये देखिए मिक्सचर हमारा बिल्कुल तैयार है, यानी आइसक्रीम का बेस बिल्कुल तैयार है। आपको यहाँ बता दूँ, अगर आप ताज़े नारियल नहीं लेना चाहते हैं तो आप सूखे नारियल को भी बारीक पीस कर ले सकते हैं। अब आइसक्रीम जमाने के लिए मैं यहाँ ले रही हूँ आइसक्रीम मोल्ड। ये मार्केट में आसानी से मिल जाता है या आप ऑनलाइन भी परचेज़ कर सकते हैं। यहाँ मैंने कच्चे नारियल को कद्दूकस कर लिया है। अब इसे हम पहले आइसक्रीम मोल्ड में डाल देंगे। चलिए अब यहाँ पर हम आइसक्रीम का जो मिक्सचर है इसको हम इसमें डाल देते हैं। मिक्सचर को हमें आराम से ही डालना है, नहीं तो ये बाहर गिर सकता है। अब यहाँ मैं आइसक्रीम मोल्ड का जो ढक्कन है उसे ही यहाँ लगा रही हूँ। आप यहाँ सिल्वर फॉइल का भी यूज़ कर सकते हैं।
तो यहाँ मैंने सारे ढक्कन लगा लिए हैं। अब ये हमारा आइसक्रीम फ्रीज़र में रखने के लिए बिल्कुल तैयार है। चलिए इसे हम सात से आठ घंटे के लिए फ्रीज़र में रखेंगे। और सात से आठ घंटे हो चुके हैं। अब इसे हम निकाल लेते हैं। और ये देखिए, बहुत ही मज़ेदार हमारी नारियल वाली आइसक्रीम कैंडी बनकर तैयार है। आप इसे गर्मियों में बच्चों के साथ साथ बड़ों को भी दें, वो बहुत खुश हो जाएंगे, क्योंकि हमें बहुत जगहों पर कोकोनट फ्लेवर आइसक्रीम खाने को नहीं मिलते हैं। तो इसे ज़रूर बनाइए CoconutIcecream कैंडी को। यकीन मानिए, आपके घर में बच्चे बड़े इसे खाकर बहुत खुश हो जाने वाले हैं। ऐसे ही मेरी आइसक्रीम की और भी वीडियो है जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। तो मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ। Thank you.